फ्रेंड्स, स्वागत करती हूँ मैं आप लोगों का मेरे चैनल पर। तो ये वीडियो है Dipawali Se Ek Din Pahle का और एक दिन पहले से ही मैं जो डेकोरेशन का काम है वो करने लगती हूँ, क्योंकि इसमें दो तीन दिन भी कम पड़ जाते हैं डेकोरेशन को, क्योंकि आप जितना अधिक डेकोरेशन करेंगे टाइम उतना ही लगेगा। और इसमें डेकोरेशन करने में मुझे बहुत अच्छा लगता है और मैं बहुत ज़्यादा घर को डेकोरेट करती हूँ, क्योंकि दीपावली एक ऐसा फेस्टिवल है जिसमें दिए, डेकोरेशन, अच्छे अच्छे खाने, यही सब बहुत अच्छा से होना चाहिए। तो यहाँ पे मैंने मंदिर की जो ऊपर में कर्टन का जो पाइप है उसमें मैंने फूल की लड़ियाँ लगा ली और यहाँ लाइट लगा रही हूँ। और वो पूजा का काम करने के बाद ये जो नाश्ता का बर्तन वगैरह है सुबह के नाश्ता का, वो यहाँ पे बचा हुआ है। किचन का ऊपर का जो स्लैब का काम होता है काउंटर टॉप का, वो भी मैंने छोड़ दिया था। बाकी क्लीनिंग घर की, झाड़ू पोछा वगैरह कर लिया है और यहाँ पे सिर्फ जो ऊपर का काउंटर टॉप का काम है वो बचा हुआ है। तो ये पूजा का जो डेकोरेशन है उसे करने के बाद मैं यहाँ क्लीनिंग करूँगी, उसके बाद मैं बनाऊँगी। तो ये किचन की क्लीनिंग करने के बाद मैंने लंच भी बना लिया और लंच बनाने के बाद मैंने सोचा थोड़ा मैं फेशियल कर लूँ अपने फेस का, क्योंकि ख़ुद को भी पैम्पर करना बहुत ज़रूरी होता है। कोई फेस्टिवल हो, कोई ओकेज़न हो तो ख़ुद को भी पैम्पर करिए, उसके लिए भी टाइम निकालना ज़रूरी होता है, क्योंकि आप अगर स्वस्थ रहेंगे, अच्छे लगेंगे तो आपको काम करने में भी खुशी मिलेगी और आप किसी भी फेस्टिवल को बहुत अच्छे से सेलिब्रेट कर पाएंगे। तो यहाँ पे मैं ये पपाया फ्रूट फेशियल किट मेरा बचा हुआ था, मैं इसी से फेशियल करूँगी। तो यहाँ पे ये फेशियल किट में छः ट्यूब हैं और इसके अलग-अलग स्टेप्स हैं और एक स्टेप में मैं दो से तीन मिनट लगाऊंगी। इस तरह से मैं बहुत कम ही देर में अपना फेशियल का जो मैंने सोचा है वो कर लूँगी। तो फेशियल करने के बाद मैंने पूजा रूम का जो थोड़ा बचा हुआ था डेकोरेशन वो मैंने कर लिया। उसके बाद मैं एक आउटडोर एरिया में एक स्टिकर लगाने वाली हूँ, तो वो मैं आपको दिखाती हूँ। तो यहाँ पे ये स्टिकर है, इसे बहुत अच्छे से लगाना पड़ता है, बिल्कुल मेज़रमेंट अच्छे से करके, ताकि टेढ़ा ना हो और जिस जगह पे लगाना हो वहाँ पे वो जो बहुत अच्छे से दिखे, स्ट्रेट दिखे और साइड बाय साइड भी जगह भी हो। तो यहाँ पे मैं और मेरा बेटा मिलकर स्टिकर लगा रहे हैं। स्टिकर लगाने में मेरा बेटा मेरे बहुत, मेरी बहुत मदद करता है, वो देखता रहता है और चिपकाता भी है कि, कि सीधा है या नहीं। इसमें दो आदमी तो ज़रूरी चाहिए, क्योंकि इसमें बहुत सारे इसके पार्ट होते हैं। जैसे अगर कोई छोटा हुआ तो सात आठ पार्ट होता है, बड़ा हुआ तो ट्वेंटी पार्ट तक भी स्टिकर में होते हैं और पार्ट बाय पार्ट उसे देखकर लगाना होता है। उसका सैंपल भी स्टिकर में दिया होता है। इस स्टिकर को मैंने फ़्लिपकार्ट से लिया है और स्टिकर जब लगने के बाद बहुत ही अच्छा इसका लुक आया है, बिल्कुल लग रहा है जैसे वॉल पे पेंट किया हुआ है उस तरह से। तो आप ये स्टिकर लगा सकते हैं अपने आउटडोर एरिया में भी और इंडोर एरिया में भी। इंडोर एरिया में मैंने पाँच से पाँच करीब स्टिकर्स लगाए हुए हैं, वो देखने में बहुत अच्छे लगते हैं। तो यहाँ पे ये मेरा बेटा यहाँ हेल्प कर रहा है, आप देख सकते हैं। और यहाँ स्टिकर पूरे अच्छे से लग गई है और स्टिकर लगाने में करीब से करीब चालीस से पैंतालीस मिनट से भी ज़्यादा लगे। मैंने पूरे टाइम नहीं देखा था, लेकिन हाँ पैंतालीस मिनट से तो ज़्यादा ही लगा था। तो यहाँ पे स्टिकर लगकर तैयार है बिल्कुल अच्छे से और दीवार में बहुत अच्छा लग रहा है। पिंक कलर पे ये ब्लैक ये ब्लैक या ब्राउन के कॉम्बिनेशन में है। ये स्टिकर बहुत ही प्यारा, बहुत खूबसूरत लग रहा है। तो आप बताएँ ये स्टिकर कैसा लग।
तो अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद एक बेल बटन नज़र आएगा, उसे हिट ज़रूर करें ताकि मेरे फ्यूचर वीडियो के नोटिफिकेशन आप लोगों को ईजिली मिलते रहें। तब तक के लिए बाय बाय।